अस्सलाम वालेकुम, आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ choclate sponge cake बनाने की रेसिपी। अक्सर sponge cake बनाते वक्त ये होता है कि इसके एजेस कड़क हो जाते हैं या फिर ऊपर से वो ज़्यादा फूल जाता है। और आप मेरे बताए हुए मेजरमेंट से बनाओगे तो ये एकदम परफेक्ट बनेगा। सबसे पहले हम ले लेंगे थ्री फोर्थ कप मैदा। अगर आपके पास थ्री फोर्थ कप नहीं है तो आप वन कप यूज़ करें और उसमें से वन फोर्थ निकाल लें। इसी के साथ हम इसमें ऐड करेंगे two tablespoon cocoa powder यानी दो बड़े चम्मच, हाफ़ टी स्पून baking powder और one four teaspoon baking soda. अब हम इन सभी ड्राई इंग्रेडिएंट्स को अच्छे से सीव कर लेंगे ताकि जो भी लम्स वगैरह हो निकल जाए। हमें सब ड्राई इंग्रेडिएंट्स को दो बार सीव करना है। अच्छे से सीव करने के बाद अब हम एक स्पून की मदद से इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम एक बाउल में ऐड करेंगे तीन अंडे, one four teaspoon vanilla essence. अंडे को बीटर की मदद से अच्छे से फेंट लेंगे जब तक कि इसमें स्टीफ पीक्स ना आ जाए। आप देख सकते हैं कि अंडे में अच्छे तरह से पीक्स आ चुके हैं। अब हम इसमें ऐड करेंगे three fourth cup powdered sugar और दो मिनट के लिए हम इसे अच्छी तरह से बीट कर लेंगे। अब हम इसमें ऐड करेंगे टू टेबलस्पून ऑयल और टू टेबलस्पून ऑयल डालकर हमें इसे कंटिन्यूसली बीट करना है और इसके साथ ही हमें एक एक चम्मच करके ड्राई इंग्रेडिएंट डाल देना है। अब हम ले लेंगे हाफ़ कप दूध और इसमें से हाफ़ कप डाल देंगे और आधा बचा लेंगे। हम इसमें ऐड करेंगे बचा हुआ सारा ड्राई इंग्रेडिएंट और इसे अच्छी तरह से बीट कर लेंगे। इसी के साथ हम इसमें ऐड करेंगे दूध जो हमने पहले ही बचा कर रखा हुआ था और इसे दो मिनट तक के लिए अच्छे से बीट कर लेंगे। बैटर परफेक्टली रेडी है, आप इसकी कंसिस्टेंसी देख सकते हैं। अब हम एक बाउल ले लेंगे और इसके चारों तरफ इसी तरह से हमें बटर पेपर अप्लाई करना है। एजेस के तरफ भी अप्लाई करेंगे ताकि cake के एजेस कड़क ना हो जाए और निकलते वक्त भी cake आसानी से निकले। अब हम इसमें ऐड करेंगे सारा बैटर और इसे दो तीन बार टैप कर लेंगे ताकि जो बबल्स है वो निकल जाए। हम इसे एक सौ पचास डिग्री पर रखकर तीस मिनट बेक कर लेंगे। तीस मिनट बाद आप एक टूथपिक इंसर्ट करके देख सकते हैं, अगर ये क्लियर निकल रही है इसका मतलब आपका cake परफेक्टली रेडी है। आप देख सकते हैं कि हमने बटर पेपर अप्लाई किया था, इसकी वजह से cake कितने स्मूथली निकल रहा है। अब हम इसके सारे एजेस से और नीचे से बटर पेपर निकाल लेंगे और आप देख सकते हैं कि choclate sponge cake बन कर के रेडी है। आप देख सकते हैं कि ना ही ये ऊपर ज़्यादा फुला है ना इसके एजेस कड़क है। आप देख सकते हैं कि कितना सॉफ्ट और स्पंजी बन कर के रेडी हुआ है। आप इस cake को आसानी से नाइफ़ के साथ कट कर सकते हैं। अंदर का जो sponge है वो भी इतना ही सॉफ्ट और स्मूथ बना है जितने कि बाहर का। कैसी लगी ये रेसिपी आप अपने फीडबैक देखकर ज़रूर बताएं। अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें। अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाले इसी तरह के लेटेस्ट वीडियोस आप तक सबसे पहले पहुँचे। मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़।